हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको रंगोली पॉट बनाना सिखा रही हूँ, जिसमें मैं सिंगोनियम प्लांट का यूज करूँगी। एक खाली कप में दही का खाली कप था, उसमें नीचे थोड़ी सी गिट्टी डाल के मैं सिंगोनियम का प्लांट लगा रही हूँ। और इस प्लांट को लगाने के बाद मैंने एक पारदर्शी खाली डिब्बे में इसको सेट कर दिया है और साइड साइड से मैं ये स्टोन डाल रही हूँ कलरफुल। इसके बाद मैं ये रंगोली का कलर जो कि दिवाली में हमारे यहाँ बच जाते हैं, उन्हीं का मैं यू यूज कर रही हूँ। आप इसको चम्मच से डायरेक्ट डाल सकते हैं, पर डायरेक्ट डालने में थोड़ी दिक्कत हो रही है, इसलिए मैं इसको फनल में का यूज कर रही हूँ और इससे बहुत आसानी से कलर डालते बन रहा है। आप इसको चारों तरफ से घुमा घुमा के ऐसे कलर डालते जाएंगे तो ये बहुत ही अच्छा लहर की तरह इसमें लहरिया जैसा बनता जाएगा और ये बहुत अच्छा लग रहा है। आप अपने मनपसंद के इसमें कलर यूज कर सकते हैं, जैसे कि आपके पास कलर हो। अब कलर डाल के ये पूरा हो गया है और मैं सिंगोनियम पॉट में कलरफुल स्टोन डाल रही हूँ, जिससे ये अच्छा लुक दे रहा है। और मैंने इसको ऐसे कैबिनेट में सजा के रखा हुआ है। और आप बताइएगा मेरा ये रंगोली पॉट आपको कैसा लगा। इसके लिए लाइक, कमेंट और शेयर करिएगा। Thanks for watching.